हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter जो आपका अगला चल रहा है, इसमें स्टूडेंट आज आपको समझाने वाला हूँ फोटान किसे कहते हैं और फोटान के अभिलक्षण। ये एक चैप्टर इलेवन का टॉपिक है और कभी-कभी तीन नंबर में क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, फोटान किसे कहते हैं, इसके अभिलक्षण। तो आपको दो से तीन अभिलक्षण याद करना है और फोटान की परिभाषा। देखिए फोटान क्या होता है स्टूडेंट, एक प्रकार से मैं कहूँ तो एक प्रकाश का एक भाग है, समझ पा रहे हैं? अर्थात प्रकाश कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पदार्थ या कणों से मिलकर बना होगा। जैसे प्रकाश एक किरण के रूप में आती है और उसमें कुछ ना कुछ कण होंगे जो एक दूसरे को ऊर्जा स्थानांतरित करते होंगे, तभी तक, तभी तो हमारे यहाँ तक प्रकाश आ पा रहा है। थोड़ा समझने की जरूरत है स्टूडेंट, क्योंकि ये बहुत ही कंसेप्ट है ना, गहराई से इसे क्लियर करना पड़ता है। जैसे यहाँ से सूर्य से प्रकाश किरणें निकल रही हैं, प्रकाश किरणें निकल रही हैं, ठीक है ना, यहाँ से सूर्य से प्रकाश किरणें निकल रही हैं। यहाँ पे मान लीजिए पृथ्वी है, अब यहाँ से ये जो प्रकाश किरण एक सीधी रेखा में जा रही है। अब स्टूडेंट समझने की बात है, आपको दिखाई तो नहीं देखी, लेकिन ये जो प्रकाश है वो छोटे-छोटे कणों के रूप में रहती है, जो कि एक कण दूसरे कण को ऊर्जा देती जाती है और ये ऊर्जा हमारे यहाँ तक पहुँचती है। और एक ये रेखा पे होती है, है ना, एक के बाद एक दूसरे को निश्चित क्रम में एनर्जी देती है। इस कारण से ये ऊर्जा हमारे तक पहुँच पाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, किरण। समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूं? मतलब प्रकाश जो है एक कण की भांति व्यवहार करता है और इन कण को ही हम क्या कहते हैं स्टूडेंट, फोटान कहते हैं। अर्थात ऊर्जा जो है छोटे-छोटे बंडलों के रूप में पाया जाता है और इस बंडल को ही क्या कहते हैं, फोटान। इन कणों को ही क्या कहते हैं, फोटान, ठीक है ना। तो जो प्रकाश किरणें हैं स्टूडेंट, वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर तो बने ही होते हैं, क्योंकि एक कण दूसरे कण को ऊर्जा देते जाते हैं। क्योंकि स्टूडेंट आपको पता होगा यहाँ से डायरेक्ट यहाँ ऊर्जा स्थानांतरित तो हो नहीं सकता है, कुछ ना कुछ इनमें कहीं ना कहीं कुछ माध्यम होगा इन किरणों में, जो कि एक दूसरे को एनर्जी देते जाते हैं और वही एनर्जी हमारे यहाँ तक पहुँच पाता है। इनकी जो देने की क्षमता बहुत तीव्र होती है, इस कारण से इनका वेग भी बहुत तेज होता है। समझ पा रहे हैं? इसका वेग तीन गुणे दस घाते आठ मीटर पर सेकेंड होता है। तो इस प्रकार से फोटान का थोड़ा सा कंसेप्ट समझने की कोशिश करें कि प्रकाश एक कण की भांति व्यवहार करता है। प्रकाश के इस कण को हम क्या कहते हैं, फोटान कहते हैं। क्या कहते हैं स्टूडेंट, फोटान, है ना। तो सन 1924 में ए एच कॉम्पटन ने इलेक्ट्रॉन के द्वारा एक्स किरणों के प्रकीर्णन द्वारा प्रकाश के कणीय प्रकृति का सत्यापन किया था। किसने किया था? एच कॉम्पटन ने। किसने स्टूडेंट? ए एच कॉम्पटन ने एक्स किरणों के प्रकीर्णन द्वारा प्रकाश की कणीय प्रकृति का सत्यापन किया था। तो ये फोटान का थोड़ा सा आप धारणा कि फोटान वास्तव में एक्चुअल में है क्या। तो प्रकाश का एक कण है जिससे पदार्थ परमाणुओं से मिलकर बना होता है, उसी प्रकार प्रकाश की जो किरणें है कहीं ना कहीं एक कण से मिलकर बना हुआ है, उसे हम क्या कहते हैं, फोटान। इसके अभिलक्षण क्या है, चीजें समझने की कोशिश करें। दो से तीन आपको तैयार करना है, ज्यादा रटना नहीं है, मात्र दो से तीन तैयार करना, बाकी मैं आपको समझाऊंगा बहुत सारी।
पहला नंबर है, किसी निश्चित आवृत्ति के प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर प्रत्येक फोटान की ऊर्जा अपरिवर्तित रहती है। किसी दिए गए क्षेत्रफल से प्रति सेकंड गुजरने वाले फोटानों की संख्या बढ़ जाती है। अब देखिए, तीव्रता बढ़ाने पर, जैसा कि मैंने अभी आप पे आपको समझाया था कि यहाँ से सूर्य की किरणें प्रकाश किरणें उत्सर्जित कर रही हैं और ये एक किरण के रूप में चल रही है। यदि स्टूडेंट इसकी तीव्रता बढ़ा दी जाए, तीव्रता मतलब आपतित होने की क्षमता बढ़ जाए, यानी एक प्रकार से वेग बढ़ा देंगे, समझ रहे हैं ना, तो फोटान की ऊर्जा अपरिवर्तित रहती, जितना ऊर्जा है उतनी ही देगी। लेकिन जब इसका वेग बढ़ जाएगा तो एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाले इन फोटानों की संख्या बढ़ जाएगी। समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं कि यदि ये प्रकाश किरण यहां से निकल रही है छोटे-छोटे बंडलों के रूप में, जिसे हम फोटान कहते हैं, ये फोटान की यदि तीव्रता बढ़ जाए स्टूडेंट, तो इसका ऊर्जा कोई बदलाव नहीं होगा, इसके ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं, ऊर्जा तो उतना ही देगा, लेकिन इस एकांक क्षेत्रफल, जैसे यहां से एकांक क्षेत्रफल से गुजर रहा है, तब यहां पर गुजरने की संख्या बढ़ जाएगी, उसके ऊर्जा में परिवर्तन नहीं होगी, फोटानों की संख्या बढ़ जाएगी, बस ये डिफरेंस होता है। ठीक है स्टूडेंट, इतना क्लियर हो गया। चलिए अगला देखिए, निर्वात में सभी फोटान समान चाल से गति करते हैं। निर्वात मतलब जहां कोई माध्यम नहीं है वहां सभी के सभी फोटान कणों एक समान चाल से गति करते रहते हैं, तभी एक के बाद दूसरे फोटान को एनर्जी ट्रांसफर होता है और वही एनर्जी हमारे तक पहुंच पाता है। जब कोई फोटान विभिन्न माध्यमों से होकर गुजरता है तो उनकी आवृत्ति वही रहती है, किंतु चाल और तरंगदैर्ध्य बदल जाता है। अच्छा, चाल और तरंगदैर्ध्य, ये छोटे-छोटे चीजें कंसेप्ट क्लियर करने की बहुत आवश्यकता है। क्योंकि आपको पता है स्टूडेंट, जो तर-, प्रकाश हो चाहे आपकी द्रव्य तरंगे हैं, श्रृंग और गर्त के रूप में चलती हैं, इस प्रकार चलती हैं। तो एक्चुअल में परिवर्तन क्या होता है, देखिए तरंग दैर्ध्य यहां पर आप देखिए माध्यमों से गुजरते हैं तो उनकी आवृत्ति वही रहती है। आवृत्ति का मतलब यदि एक सेकंड में दस कंपन कर रहे हैं तो माध्यम कुछ भी रहे वो अगले एक सेकंड में भी दस कंपन ही करेंगे। उसकी आवृत्ति क्या रहती है, वही रहती है, मतलब अपरिवर्तित रहती है, किंतु चाल और तरंगदैर्ध्य बदल जाता है। चाल और तरंगदैर्ध्य, जैसे अभी यहां से यहां तक दो श्रृंग और या दो गर्त के बीच की तरंगदैर्ध्य है ना, कहलाती है बीच की दूरी। अब इसको यदि हम ऐसे इतना दूर पे इसको श्रृंग और गर्त में, तो देखिए तरंगदैर्ध्य बदल गया, समझ पा रहे हैं। तो ये जो श्रृंग और गर्त के बीच की दूरी बढ़ती है, ना कि कंपन। कंपन उतना ही तेज रहता है, कंपन उसी वेग से चलता है स्टूडेंट, तो कंपन अपरिवर्तित रहता है, अर्थात उसकी आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है, किंतु उसका चाल और तरंगदैर्ध्य बदल जाता है।
अगला देखें, फोटान विद्युत रूपेण उदासीन होते हैं, अतः विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र से विक्षेपित नहीं होते। अच्छा, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र से कब विक्षेपित हुआ होता है? यदि प्लस है तो वो माइनस से विक्षेपित होगा और प्लस से भी विक्षेपित होगा, यदि माइनस है तो प्लस से विक्षेपित होगा। समझ पा रहे हैं? तो जब विपरीत आवेश जाते तो आकर्षण होता है, समान आवेश में प्रतिकर्षण, तो विक्षेपण तभी होगा जब उसके समान या असमान आवेश उसके आसपास आएगा। लेकिन स्टूडेंट जो उदासीन है तो उदासीन में क्या होगा? उदासीन में क्या होगा? ना तो आकर्षित होगा ना तो प्रतिकर्षित होगा। समझ पा रहे हैं? तो ये उदासीन माना जाता है, ना तो इसमें प्लस है ना तो माइनस है, इसलिए विक्षेपित नहीं होता। फोटान कण संघट्ट में कुल ऊर्जा और कुल संवेग संरक्षित रहते हैं, किंतु फोटानों की संख्या परिवर्तित हो सकती है। अच्छा, संघट्ट मतलब टक्कर, टक्कर जब होता है स्टूडेंट तो उसका ऊर्जा और संवेग संरक्षित रहता है। हो सकता है फोटान की संख्या परिवर्तित हो जाए, मतलब अब छोटे-छोटे और भाग में टूट सकता है। जैसे देखो, कोई देखा नहीं होगा, मैं गारंटेड कहता हूं, ये माना जा रहा है, कोई देख नहीं सकता प्रकाश किरण की कण फोटान से, ये काल्पनिक चीजें हैं, समझ रहे हो ना। ये सत्यापन किया गया कि ये इस रूप में हो सकती है। नग्न आंखों से तो आप किरण को समझ नहीं पाते हैं। सोचिए कैसे आप बल्ब जलाएं, वहां से प्रकाश किरणें निकल रही हैं, तो आप समझ ही नहीं पाएंगे कि ये प्रकाश की तीव्रता कितनी है, यहाँ कोई किरण भी चल रही है, समझ रहे हैं। वो तो माध्यम से आदमी लगा लेता है अनुमान कि ये ऐसे रूप में होगा। ठीक, चलिए तो ये हो गया। कुछ और कई सारे टॉपिक्स हैं अभी, जैसे फोटान की ऊर्जा की समीकरण कैसी होती है स्टूडेंट, तो अगला छठा पॉइंट है, फोटान की ऊर्जा को समीकरण इस रूप में दिया जाता है, E बराबर एच न्यू। ठीक है, यदि मैं एच न्यू के जगह सी अपान लेमडा कर दूं तो ये कि ये भी समीकरण है। तो फोटान की ऊर्जा को निम्न समीकरण द्वारा दी जाती है, ये छठा नंबर आप लिख लो। फोटान के समीकरण को निम्न, अ, समीकरण द्वारा दी जाती है फोटान ऊर्जा को। सातवां नंबर आपको लिखना है कि इसके संवेग का सूत्र होता है P बराबर m into सी। सी क्या है? प्रकाश का वेग है। ठीक है स्टूडेंट, अभी यहीं पे एक और समीकरण लगा दूं तो एच न्यू अपान क्या हो जाएगा, सी। ठीक, एक ये भी आपका है, और संवेग बराबर एक फार्मूला ये भी होता है कि एच अपान लेमडा। तो ये संवेग के तीनों के तीनों formula m into C, h nu upon C और पी बराबर एच अपान लेमडा। तो ये संवेग के फार्मूले हैं। ठीक, अब एक और आता है स्टूडेंट, तीव्रगामी प्रकाश के लिए, तीव्रगामी प्रकाश की चाल पर किसी भी फोटान के कण के द्रव्यमान का फार्मूला कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया जाता है, जिसका मैं यहाँ पे फार्मूला लिख देता हूं, आप लोग लिख लेना। तो ये होता है m बराबर m zero upon under root, objective में पूछा जाता है, one minus V square upon C square. ये द्रव्यमान कण का है ना फार्मूला है, यानी गतिमान कण है, गतिमान फोटान कण है, उसका फार्मूला क्या होता है, तो m बराबर m zero upon under root one minus V square upon C square. ये है स्टूडेंट आपका मुख्य रूप से आ, क्या बता दिया मैंने आज, फोटान की अवधारणा और स्टूडेंट फोटान के कण की अभिलक्षण। तो आशा उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना, है ना। और एक बार पुनः थोड़ा सा परिभाषा समझ लें कि फोटान क्या है स्टूडेंट, प्रकाश के छोटे छोटे कण ही फोटान कहलाते हैं, सिंपल। इसको यदि प्रायोगिक अध्ययन किसने किया तो उन्नीस सौ चौबीस में ए एच कॉम्पटन ने किया था। अभिलक्षण तो आप देख ही पा रहे हैं कि किसी निश्चित आवृत्ति के प्रकाश की तीव्रता, यदि तीव्रता बढ़ा दें तो फोटान की ऊर्जा नहीं बदलती, यदि एकांक क्षेत्रफल से उनकी संख्या बदल जाए तो बात अलग है। दूसरा है, कोई भी फोट, कई फोटान है, यदि माध्यम आपका निर्वात है तो उनकी चाल क्या होगी, समान होगी। अगला है, जब कोई फोटान विभिन्न माध्यमों से गुजरता है तो उनकी आवृत्ति नहीं बदलती, तरंगदैर्ध्य या चाल बदल सकती है। यदि उदा मतलब फोटान को क्या माना गया, उदासीन माना गया, क्योंकि यह विक्षेपित नहीं होता है। फोटान कण का कुल ऊर्जा और कुल संवेग संरक्षित रहता है, हो सकता है फोटान की संख्या परिवर्तित हो जाए। तो इस प्रकार से आप लोग इसे अच्छे से तैयार कर लो। इसमें जो भी टॉपिक्स इस चैप्टर में सारे टॉपिक कवर कराएंगे। तो चलते हैं स्टूडेंट, मिलते हैं, इजाजत दीजिए, अगले वीडियो के साथ मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।